बस्तर में खेलों को बढ़ावा देने आयोजित बस्तर ओलंपिक अपने अंतिम चरण में पहुँच गया है। संभाग स्तरीय ओलंपिक का आयोजन 13 से 15 दिसंबर तक किया जाएगा। इसके लिए जोरों से तैयारियाँ की जा रही है। समापन समारोह में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ ही मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी शामिल होंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के छत्तीसगढ़ दौरे की तैयारियाँ तेज हो गई हैं। गृह विभाग समेत रायपुर प्रशासन और बस्तर प्रशासन उनके दौरे की तैयारियाँ कर रहा है। सुरक्षा प्रबंधों को लेकर बस्तर आईजी सुंदरराज पी ने बताया कि नाकेबंदी के साथ ही संवेदनशील क्षेत्रों में लगातार गश्त जारी है।
अभी जो प्रमुख कार्यक्रम तो जगदलपुर शहर के अंतर्गत होगा। इसकी परिस्थिति को देखते हुए मतलब थ्री लेयर कॉर्डन का सिक्योरिटी अरेंजमेंट करेगा और जितना भी जो संवेदनशील इलाका में लगातार अभियान जारी है, जो मोबाइल चेक पोस्ट है, अन्य जितना भी नाकाबंदी कार्रवाई और संदिग्ध स्थानों का चेकिंग, ये सभी प्रकार का सिक्योरिटी ड्रिल अभी एक्टिवेट की गई थी और सीमावर्ती राज्य से भी संपर्क करके उस इलाका में भी कोई संदिग्ध गतिविधि मूवमेंट के बारे में जानकारी प्राप्त करके आवश्यक सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम की जा रही है।
गौरतलब है कि संभाग स्तरीय ओलंपिक में बस्तर संभाग के सभी सातों जिलों बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा, बीजापुर, नारायणपुर, कोंडागांव, कांकेर की टीमें भाग लेंगी। साथ ही हथियार छोड़ मुख्य धारा में लौटने वाले आत्मसमर्पित माओवादी भी खेल मैदान में अपना दमखम दिखाएँगे। आत्मसमर्पित माओवादियों की टीम को नुआ बाट दल और दिव्यांग बाट दल नाम दिया गया है।